आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ तीखे, चटपटे, मज़ेदार अचार की ऐसी रेसिपी जिसे आप तुरंत बनाएँगे और तुरंत ही खाएँगे। ना कोई धूप लगाना, ना कोई ज़्यादा मेहनत, ना घंटों का इंतज़ार। सबसे ख़ास बात, आप इस अचार को दो से तीन महीने तक स्टोर भी कर सकेंगे, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाला है ये अचार और इसका नाम है इंस्टेंट लाल मिर्च का अचार। साथ ही मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ऐसी खास टिप्स की आपका कोई भी अचार हो कभी तो ख़राब नहीं होगा और ना ही उसमें फफूंद आएगी यानी फंगस लगेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट से हमारे अचार की रेसिपी को।
मिर्ची का अचार, मिर्ची का अचार बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिए लाल मोटी वाली मिर्ची। इनका अचार बहुत ही अच्छा बनता है और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। मिर्ची के अचार को आप रोटी पराठा किसी के भी साथ खा सकते हो, बहुत अच्छा लगता है सबके साथ ही खाने में। और चटनी भी इनकी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। मैं यहाँ पे मिर्चियों को अच्छे से धो के साफ कर लिया है और इनको एक कपड़े से पोंछ लिया है। तो अब मैं इनको कट कर लेती हूँ। मिर्ची को मैंने यहाँ पर अच्छे से लंबी लंबी स्लाइस में पतला पतला काट लिया है। तो अब मैं चलती हूँ गैस की तरफ। गैस पे मैंने कढ़ाई रख दी है और गैस को मैंने ऑन कर दिया है। तो यहाँ पे मैंने लिया है दो, लगभग 200 ग्राम तेल, एक कटोरी। यहाँ पे मैंने लिया है सरसों का तेल। इसे मैं कढ़ाई में डाल देती हूँ और तेल को अच्छे से गर्म होने देती हूँ। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है, बिल्कुल धुआँ निकलने लग गई है। तो अब इस स्टेज पर मैं गैस को कर देती हूँ बंद और तेल को थोड़ा हल्का ठंडा होने के लिए छोड़ देती हूँ। तेल हमारा हल्का सा ठंडा हो गया है तो अब मैं इसमें डाल देती हूँ एक टीस्पून जीरा। जीरा हमारा अच्छे से पक चुका है तो अब मैं इसमें डाल देती हूँ एक छोटा चम्मच राई। ये छोटी लाल वाली राई है। जीरा और राई हमारे अच्छे से पक चुके हैं। अब मैं कढ़ाई को गैस पे से नीचे उतार लेती हूँ और इसमें ऐड करती हूँ हमारे कुछ मसाले और मिर्ची। मैं इसमें ऐड कर देती हूँ हमारी मिर्ची जो मैंने कट करके रखी थी और इसको अच्छे से चला लेती हूँ। अब इसमें ऐड करती हूँ हमारे कुछ मसाले जो मैंने बना के पहले से ही तैयार कर रखे थे। यहाँ पर लिया मैंने मसाला जो मार्केट से मिलता है, बहुत अच्छा होता है ये मसाला। मैं तो सारे ही मसालों में यही मसाला काम में लेती हूँ। मैंने यहाँ पे लिया 200 ग्राम मसाला। इसमें कोई भी ऊपर से मसाला ऐड करने की ज़रूरत नहीं होती, सारे मसाले इसके अंदर से, इसके अंदर ही आते हैं। अब मैं इसको ऊपर से डाल देती हूँ थोड़ा थोड़ा करके और इसको अच्छे से कर लेती हूँ मिक्स।
अभी इसमें ऊपर से ऐड कर देती हूँ पीली वाली राई। अब यहाँ पे ऐड कर देती हूँ एक छोटा चम्मच कलौंजी। अब यहाँ पर ऐड करती हूँ हाफ़ टी स्पून काला नमक। अब इसमें ऐड करती हूँ एक चौथाई हींग। अब यहाँ पे जाएगा एक चौथाई Amchur Power. अब यहाँ पे ऐड करती हूँ हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर। अब इसमें जाएगा हमारा सादा नमक। ये मैंने एक चौथाई लिया है क्योंकि पहले काला नमक भी डाल दिया है इसलिए। अब इसमें ऐड करती हूँ हाफ़ टी स्पून रेड मिर्ची। ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, इससे कलर बढ़िया आता है, ये ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं होती। अब इन सारे मसालों को अच्छे से कर लेती हूँ मिक्स। अब हमारे अचार को मैं पंद्रह बीस मिनट के लिए थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देती हूँ, जब तक कि हमारे सारे मसाले और मिर्ची अच्छे से तेल ना सोख लें। और ये आपको तेल दिख रहा है ना, आप सोचेंगे कि इसमें बहुत ज़्यादा तेल डाल दिया आपने, तो इसमें कोई भी ज़्यादा तेल नहीं डाला है। तेल हमारा मिर्ची और मसाले अच्छे से सोख लेंगे। ये जब तक 10-15 मिनट के लिए ठंडा होता रहेगा को हम देखते हैं अब 10-15 मिनट बाद। अभी मैं इसको रखा रहने देती हूँ क्योंकि अभी ये बहुत गर्म है। तो ये देखिए मेरा अचार एकदम बहुत बढ़िया से मसालों के साथ और तेल के साथ घुल मिल गया है। आप देख सकते हो इसकी लुकिंग बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में और खाने में, तो इसका टेस्ट बहुत ही शानदार है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ एक प्लेट में। यहाँ पर लिए मैंने एक प्लेट और अचार प्लेट में मैं अचार को धीरे धीरे हल्के हल्के हाथों से निकाल लेती हूँ। तो आप देख सकते हो मेरे अचार की लुकिंग देखने में ही इतना सुंदर लग रहा है, तो खाने में तो इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब होगा। आप एक बार मेरी इस ट्रिक से इस अचार को ज़रूर बनाना, सच में आप बाकी सारे अचार खाना भूल जाओगे जब ये एक बार ये अचार को खाओगे तो। बहुत अच्छा लगता है खाने में और एक ही जगह आप दो रोटी खाना चाहोगे जब आपको ये इंस्टेंट वाला अचार मिल जाएगा खाने को। तो अगर आप मार्केट का मसाला नहीं खाना चाहते तो आप घर पे ही सारे सूखे मसालों को पहले सेक लीजिए, फिर थोड़ा ठंडा हो जाने के बाद उन्हें मिक्सी में पीस लीजिए, बन जाता है हमारा घर का मसाला। तो ऐसे करके
मसाले तैयार कर सकते हो और इस अचार को रेडी कर सकते हो।
तो ये देखिए इसकी रंगत देखकर आपके मुंह में पानी आ रहा होगा। चटकारेदार तीखा मज़ेदार हमारा इंस्टेंट लाल मिर्च का अचार बिल्कुल है तैयार, जो चलेगा सालों साल और वो भी बिना ख़राब हुए। और जिस चीज़ चीज़ या तरीके से हमने इसको बनाया है ना, इसमें चीज़ें पहले डाली और फिर छोटे छोटे पीसेज में डाले, तो इस तरीके से आप भी देख सकते हैं हमारे अचार को। अचार आपस में बिल्कुल घुल मिल गया है, खाने में भी बहुत अच्छा लगेगा। अब मैं आपको बताऊंगी वो ज़रूरी टिप्स जिससे कि हमारा अचार लंबे समय तक चलेगा और ख़राब भी नहीं होगा।
अगर आपके पास कांच की बोतल या डिब्बा है तो आप इसे भरने के लिए वो डिब्बा और बोतल निकाल लीजिए। अब हम हमारे अचार को भरते हैं कांच की बोतल या डिब्बे में।
मैंने लिया है यहाँ पे कांच का बर्तन, मैं इसके अंदर डाल देती हूँ हमारे अचार को, जिससे कि हमारा अचार लंबे टाइम तक अच्छा बना रहे और कभी भी हम इसे निकाल के सर्व कर सकते हैं। इस अचार को आप महीने दो महीने तक भी अच्छे से सेव कर सकते हो। एक बार बना के आप इसे दो महीने तक अच्छे से स्टोर कर सकते हो और एक कांच के बर्तन में भर के इसे आप फ्रिज में रख दीजिए। काफ़ी लंबे टाइम तक ये अच्छा ही बना रहता है और इसका कुछ भी नहीं बिगड़ता। ये देखिए, मैंने अचार को डिब्बे में भर लिया है। आप इसे कहीं भी सफ़र में ले जा सकते हो, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा और आप इसे एक दो महीने तक अच्छे से स्टोर कर सकते हो। ये ऐसा अचार है जो कभी भी ख़राब नहीं होता और अच्छे से दो तीन महीने आराम से चल जाता है। इसका ढक्कन अच्छे से बंद करके आप इसे कहीं भी लेके जा सकते हो। आप देख सकते हो मेरा अचार एकदम रेडी है, बहुत अच्छे से बन के तैयार हो गया है। देखने में भी बहुत सुंदर लग रहा है। मैं आपको यहाँ से खोल के भी दिखाती हूँ ढक्कन को। ये देखिए मेरा अचार एकदम बढ़िया से अंदर से तो बहुत ही अच्छा है और ऊपर से भी बहुत अच्छा लग रहा है। मैंने इसको भर के रख दिया। अब मैं इसका हल्का सा ढक्कन लगा के इसको रख देती हूँ अभी।
तो ये अचार अब हो गया है बिल्कुल तैयार। अब ये चलेगा सालों साल और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाला है। आप भी इसी तरह इसे स्टोर कर लीजिएगा, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होएगा जल्दी से। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये झटपट वाले अचार की रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ अपने फैमिली फ्रेंड के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और अपना प्यार और सपोर्ट मुझे ऐसे ही देते रहिए।
Thank you watching for my video.